सकता है। पात्र ज़्यादा है लेकिन सबकी अपनी अपनी विशेषताएँ हैं। अंधे नगरी नाटक में जो गीत है उसका भी सुंदर प्रयोग है, वो शास्त्रीय रागों में गाए गए, उस पर पारसी और लोक नाटकों का भी प्रभाव हम देख सकते हैं। और वो जो गीतों के माध्यम से नाटक का पूरा प्रयोजन जो है हमारे सामने आ जाता है कि उस वक्त की क्या व्यवस्था थी और क्या ना व्यवस्था थी, कि अंग्रेज़ों की कौन सी कूटनीति थी।
संवाद रखे में।
इस प्रकार जो नाटक है, पूरा प्रहसन जो है वो अपने उद्देश्य को लेकर जो है अपना एक महत्वपूर्ण जो है अपने उद्देश्य को भी पूरा करने में अंधे नगरी नाटक जो है उस समय का सफल नाटक है। और कुल मिलाकर अंधे नगरी जो है भारतेंदु का एक ऐसा नाटक है जो आज भी उतना ही प्रासंगिक है। और भारतेंदु हिंदू नाटक के आद्य पिता थे और वो हमारा सौभाग्य है कि आरंभ से ही उन्होंने भारतेंदु ने रंगमंचीयता और अभिनेता से हिंदी नाटक को नवाजा है।
इसके अब संवाद के बारे में कहा जाए तो ज्योत्सना बहन संवाद योजना जो है वह सरल भाषा में है, बोलचाल की भाषा में है।
हम्म। हम्म।
और हमारे सामने भारतेंदु जी ने अंधेर नगरी के जो संवाद रखे हैं वह एकदम एक आम जनता को कंठस्थ हो जाते हैं ऐसे संवाद है।
हम्म।
और उसका उद्देश्य तो हम पहले से ही कह चुके हैं।
इस प्रकार अंधे नगरी जो है वो अपने समय का ही नहीं, अपने समय से भी आगे चलने वाला प्रसिद्ध नाटक है। तो आप सब लोगों ने हमारे इस कार्यक्रम को अच्छी तरह से देखा और हमें अप्रिसिएट किया, इस इसलिए हम आप सबका आभार प्रकट करती हूँ। धन्यवाद।
नमस्ते।